हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में ssc mts exam के बारे में बात करने वाले हैं कि ssc mts exam का रिजल्ट कब तक आएगा, क्योंकि बहुत से कैंडिडेट रिजल्ट के बारे में जानना चाह रहे थे कि mts का रिजल्ट कब तक आएगा। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को एसएससी के कुछ पिछले एग्जाम के रिजल्ट के आधार पर बताने वाले हैं कि mts का रिजल्ट कब तक आएगा। इसके साथ ही आप लोगों को बताने वाले हैं कि रिजल्ट आने के कितने दिनों के बाद tier 2 एग्जाम हो सकते हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा बस देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि mts का tier 2 exam result जारी होने के कितने दिनों बाद हो सकता है। तो 2019 के mts की भर्ती में tier 1 रिजल्ट जारी होने के 20 दिनों के बाद ही tier 2 एग्जाम ले लिया गया था। 2019 की भर्ती में tier 1 का रिजल्ट 5 नवंबर को आया था, जबकि tier 2 एग्जाम 24 नवंबर को लिए गए थे, यानी कि tier 1 रिजल्ट जारी होने के 20 दिनों के बाद ही tier 2 का एग्जाम ले लिया गया था। तो इस बार भी mts के tier 1 का रिजल्ट आने के कम से कम एक महीने के अंदर tier 2 एग्जाम ले लिए जाएंगे। tier 1 रिजल्ट आने के एक महीने के अंदर आपके tier 2 एग्जाम ले लिए जाएंगे। तो चलिए अब एसएससी के कुछ पिछले एग्जाम के रिजल्ट के आधार पर देखते हैं कि mts का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो एसएससी सीएचएसएल का एग्जाम 12 अगस्त को समाप्त हुआ था और इनका रिजल्ट 27 अक्टूबर को दिया गया, यानी कि एग्जाम खत्म होने के लगभग ढाई महीने के बाद सीएचएसएल का रिजल्ट दिया गया। वहीं अगर ssc mts 2019 की भर्ती की बात करें तो 2019 की भर्ती में एग्जाम 22 अगस्त को समाप्त हुआ था और इनका रिजल्ट 5 नवंबर को दिया गया था, यानी कि एग्जाम खत्म होने के लगभग ढाई महीने के बाद ही mts का रिजल्ट 2019 में दिया गया था। तो एसएससी के लगभग बड़े एग्जाम का यही हाल है, बड़े एग्जाम का रिजल्ट ढाई से तीन महीने में दिया जाता है। ढाई से तीन महीने में एसएससी के द्वारा बड़े एग्जाम का रिजल्ट दिया जाता है। तो इसके आधार पर देखें तो mts का रिजल्ट कब तक आ सकता है। तो ssc mts का एग्जाम 2 नवंबर को समाप्त हुआ है, तो इनका रिजल्ट आपका जनवरी के लास्ट या फरवरी के फर्स्ट वीक में आ सकते हैं। जनवरी के लास्ट या फरवरी के फर्स्ट वीक तक mts का रिजल्ट आ सकता है। 15 जनवरी के बाद ही ssc mts का रिजल्ट आ सकता है, इससे पहले रिजल्ट आने का बहुत ही कम चांस है। 15 जनवरी के बाद ही ssc mts का रिजल्ट आ सकता है। तो mts exam के रिलेटेड जैसे ही कोई और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।